हाई फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं पापड़ी छोले दही चाट चो बहुत ही टेस्टी बनती है बहुत ही चटपटी और इसको खा के इतना मज़ा आ जाता है कि जब भी आप इसको बना के अपने महवानों को खिलाएंगे खूब तारिफ होने जा दो इसमें सबसे पहले हम बनाएंगे पापड़ी घर में बनाएंगे बहुत ही आपनी से बन जाती है और उसके बाद हम इसकी फ्रपरेशन करके पूरी चाट को एसेंबल करेंगे बहुत ही मज़ेगी बनती है इसको आप जरूर बनाएं और अगर आप किया पार्टी हो, स्नेक्स में आप इसको बनाएं, महमानों को खिलाएं और जब आपका दिल करें इसको enjoy करें देखें कितनी मज़ेदार ये लग रही है और अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब के बिना ना जाएं और अच्छे अच्छे वीडियो के लिए बेल आइकॉन को ज़रूर टेच करें तो चलिए हम इसकी पापड़ी की तयारी करते हैं, मैंने लिया है मैदा 200 गिराम, एक कटोरी मैदा है ये और इसमें मैं मिला रही हूं नमक, वन टी स्पून, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, साथ ही हम ले लेंगे एक चमच अजवाएं और इसको हाथ से मलके हम इसमें डाल देंगे और अब हम इसमें डालेंगे ऑइल, मोयन लगाएंगे हम, ताकि ये खुब खस्ता और क्रिस्पी बने, इसके लिए मैंने 1 टेबल स्पून ऑइल लिया है, नॉर्मल है, गरम ऑइल नहीं है, नॉर्मल ऑइल मैंने इसमें डाला है, पैसाबसे पहले हम इसमें सब को मिक्स कर लेते हैं उसके बाद हम पानी थोड़ा-थोड़ा डालके इसका ایک dough टयार करेंगे तो देखिए डो हमारा तयार हो गया ये देखिए ना ये soft है ना बहुत hard है अभी हम इसको rest देंगे 10 मिनट के लिए तो इसके लिए हम इसको गीले कपड़े से ढग देते हैं और इसको side में रख देते हैं इसके लिए बस मेरा देखिए एक कटोरी में से इतना पानी लगाए थोड़ा सा बच गया है तो देखिए 10 मिनट हो गए अब हम इसको मसल मसल के थोड़ा सा चिकना कर लेंगे तो देखिए हमारा डो एकदम तयार है इसके छुट छुटे बॉल हमें बनाने है पापड़ी का size बहुत छोटा छोटा होता है आप अपने साब से भी रख सकते हैं मैं medium size की पापड़ी बना रही हूँ तो ऐसे हम इसके छुट छुटे बॉल बना लेंगे और बाखी बचे आटे को हम ढख के रख देंगे ताकि वो सूख न जाए अब आपको जो आपका platform में उस पर थोड़ा सा oil लगा लिए oil या घी और बेलन पर भी लगा लिजे और इन इसको गोल किसी धकन से कट करके भी बना सकते हैं जो आगे में दिखाऊंगी फोक से हमने इसमें छेट कर लिए ताकि फूले नहीं और बहुत क्रिस्पी फ्राई हूँ तो चलिए दूसरा मेथड में आपको दिखा रही हूँ आप एक बड़ा सा लोई का आधा पार्ट ले सकते हैं डिबे का उससे आप ऐसे कट कर लीजे तो यह एकदम गोल शेफ में आपकी बन जाएंगी और सानी से एक साथ कई सारी बन जाएंगी आप इसको ऐसे हटा ले निकाल ले और यह हमारी तयार हो गई पापड़ी दूसरे मेथड से अब यह बचेवे आटे को भी हम ऐ ट्ठेक कर लेते हैं कि कितना गरम है अच्छे से गरह में देखिए अच्छे से पाप्डी का मैंने एट टुकड़ा डाल ley हो गया upon इससे लो कर देना है पहले तेल को गरम कर लीचे फिर लो करके हमें अपनी पापड़ी अपनी फ्रआपापड़ करना है नहीं करी कर नहीं एकदम तयार है golden color की fry हो गई है अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे और जब यह थंडी हो जाती है तो यह और जादा क्रिस्पी हो जाती है तो इसको निकाल लेते हैं और फिर थंडा कर लेते हैं और फिर हम अपनी चाट में इसको यूज करेंगे इसी तरीके से हम सारी पापड़ी अपनी तयार कर लेते हैं तो देखें सब पापड़ी मैंने तलके निकाल ली है और अब मैं आगे का प्रोसेस बताती हूं आपको सबसे पहले हमें बनाना एक मसाला चाट का मसाला जिसमें वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर वन पाउडर है आधा चमच नमक आप चाहें तो इसमें आधा चमच काला नमक भी ले सकते हैं साथी में इसमें एक चमच चाट मसाला डाल रही हूं किसी भी ब्रैंड का आप ले ले और इस सबको आप मिक्स कर लें बहुत ही शांदार चाट का मसाला हमारा तयार है किसी भी चा कावुली चने एक कप कावुली चने को राद भर भिगो लिया था और सुबा मैंने 3 सीटी दिला के नमक डाल के इसको बॉयल कर लिया है साथ है मैंने 3-4 आलू को बॉयल किया है जिसको बारी काट लिया है और अब मैं अपना दही तयार करूंगे एक कब दही बहुत अच्छे से हम फेट लेंगे ताकि इसमें लंप्स न रहे और इसमें अब मैं मिलाओंगी पिसीवी चीनी नॉर्मल चीनी को मैंने मिक्सी में पीस लिया था वो दो टी स्पून मैं इसमें डालूंगी ताकि इसका मिठा मिठा हो जाए जो चाट में बहुत ही शांदार लगता है अगर आप वर आज तक इसको अभी यूज कहीं करके उसगर करके बहुती टेस्ट इसका बदल जाता है चाट का बहुत ही मजगी लगते लगती है तो चलिए मैंने लिए हरी धनिय की चटनी इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी आप वहां से चेक आउट कर लेगा ये चाट के लिए तयार किये मैंने हरी चटनी चटपटी तीखी चटनी बनती है ये और अब चलिए हम अपनी चाट को असेंबल करते हैं सब अपनी लिए उसमें डृट युजेन चटनी चाट का इरका तयार किया था उसको हम छड़क देंगे उपर से चारोत तरफ चेड़की तरफ इसका टेस्ट बहुत अच्छ आता है और किया मिदे इसको नच्छा ने लेंगे धनिये की चट्नी वे उसको भी अच्छे से चाल तरफ फ्हलाएंगे और अब हम डालेंगे इसमें इमली की चट्नी मुझे ज्यादा पसंद है वह बहुत सारे पारीमली की चटनी चाट में यूज़ करती हूं आप अपने साब से कम जादा कर सकते हैं उपर से मैंने डाली है थोड़ी सी तोड़ के पापड़ी और फिर हम दूसरी लेयर लगा रहे हैं हम दही डालेंगे चटनिया दोनों डालेंगे ये मीठी चटनी डाल रही हूं इसी तरीके से आप इसको असेंबल करके बनाएं और फिर हम उपर भी थोड़ा सा मसाला चड़केंगे चटपटा तीखा मसाला हमारा चाट का अभी जो न धनिया उपर से डाल दें, तो देखिए हमारी चार्ट एकदम तयार है, बहुती शांदार, बहुती टेस्टी चार्ट बनी है, आप एक बर इसको जरूर ट्राई करें, और मुझे कमेंट करके बताएं, कि आपकी चार्ट कैसी बनी, इतनी क्रिस्पी और चटपटी, खटी आप नहीं किया है, तो प्लीज, एक हमबल रिक्वेस्ट है, इसे प्लीज सब्सक्राइब कर लें, और अगर मेरा वीडियो पसंद आए, तो लाइक और शेयर करें, मैं आपसे नए-नए वीडियो लेकर फिर मिलूंगी, तब तर, टेक कियर, बाबाई आज हम बनाने जा रहे हैं आलू टिक्की चाट की रेसिपी, यह हम सबको बहुत पसंद होती है, और यह बहुत असानी से घर पे बन जाती है, तो चलिए, आज हम इसको बनाते हैं घर पे चटपटी आलू टिक्की चाट की रेसिपी, यह बहुत ही क्रिस्पी बनी है, और य चलिए इसकें इंग्रीडियंट्स लेकंस मैंने आधा किलो आलू को भाय करके चील लिया और उसके बाद एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था धिस निकाल एक घंटे बाद और घिस लिया है और हमेने इसके साथ लिया है पोहा एककटोरी जो चुडवे होते हैं उसी को मैंने विगो दिया था दो मिनट के लिए और फिर छान लिया चन्नी में और साथ में मैंने लिया कॉन फ्लोर, नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं तो चलिए हम ठिक्की का मसाला तयार करते हैं, आलू में सबसे पहले मैंने डाल दी हैं पोहे, ये इसको बहुत क्रिस्पी बनाते हैं और साथ में मैंने डाली है मिर्च और नमक, अब हम इसमें मिलाएंगे कॉन फ्लोर, पहले हम एक दो चमची डालेंगे और देखेंगे अग तो देखिए हमारा डो एकदम तयार है अच्छे से इसमें सारे मसाले मिक्स हो गए है अब हम इसमें टिक्की बनाने का पोर्शन ले लेंगे और एक बॉल की तरह बना लेंगे अगर ये इस टिक्की हो रहा हो तो आप हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लीजे और देखिए इसक अब अब हाथ से दबा के टिक्की की शेप देढ़ेंगे इसके बहुत असान है और बहुत जल्दी बन जाएगा तो चलिए इसी तरह हम सारी टिक्की तयार कर लेते हैं इसको मैंने इसके बाद आदे घंटे के लिए फ्रीज में रख दिया था फ्रीजर में नहीं नीचे फ कर सकते हैं आप चाहिए इसको डीफ्राइ भी कर सकते हैं मैं शैलो फ्राइ कर रहे हूं हलका सा तेल मैंने तवे पे डाल लिया है और इस पे मैंने रख दी है टिक्की फ्राइ होने के लिए फ्लेम हमारी मीडियम टू लो है हाई फ्लेम पे हमें से नहीं तलना है बहुत लो सेह बहुत अच्छे से फ्राई हो गये अब इसको दूसरी साइट से भी ठाप किने अच्छी कुटल पुरिंख च्रूंत फ्राई हु एसी तरह हम वागे की तर लेंगे हमने तेल थोड़ा सा पैन में डाला और अब हम अपनी टिक्की फ्राइ कर लेंगे दोनों साइट से तो चलिए एक मसाला तयार कर लेते हैं टिक्की के उपर हमारा चटपटा मसाला इसमें लिया है मैंने जीरा भुनाव एक चमच और लिया है मिर्च और साथ में मैंने लिया है इसमें काला नमक और अब हम इसमें बिला लेंगे आदा चमच नमक और इस सबको हम मिक्स कर लेंगे और इसको मसाले को बनाके हम रख लेंगे ताकि हम जब असेंबल करें टिक्क्यों को तो हमें असानी रहे यह देखिए आप इसको बनाके स्टोर कर सकते हैं हमने लिए एक इमली की खटी मीठी चटनी और धनी की चटनी इन दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूं अगर आप चाहें तो वहां से चेक आउट कर सकते हैं यह देखिए यह बहुत ही टेस्टी बनती है इसको आप बना के स्टोर करें और अब हम इसमें लेंगे दही एक कटोरी जिसको मैंने अच्छे से फेट लिया है और अब इसमें मैं मिलाऊंगी एक चम्मच पिसीवी चीनी आप अपने टेस्ट के एकॉर्डिंग चीनी मिला सकते हैं इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे दही में हमें पानी बिल्कुल भी अब हम इसमें डालेंगे दही अच्छे से मिसमें दही डाल देंगे और अब हम इसमें मिलाएंगे खटी मीठी इंद्ली की चट्नी दही चट्निया इस सब का प्रपोशन आप अपने हिसाब से रख सकते हैं मुझे मीठी चट्नी बहुत पसंद है इसमें थोड़ा जादा अब इसमें हम मिला देंगे हरी चटनी, आप चाहें तो इसके उपर जो सेवा आते हैं वो भी डाल सकते हैं, अनार डाल सकते हैं, वो आपके उपर है आप इसको कैसे सजाना चाहते हैं, तो देखिए हमारी टिकी एकदम तयार है, अब हम इस पर डालेंगे अपना चटपटा म तो आप जटपट निकाले और उसको ट्राइ करें तो देखे टिकी एकदम तयार है क्रिस्पी आलो की टिकी बहुत ही मज़ेदार लग रही है और साथ में टेस्टी भी है अगर आपको मेरी रेसीपी पसंद आती है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले औ मैं आपसे एक नई वीडियो के साथ फिर मिलती हूँ तब तक टेक कियर बावाई